हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने इस प्यारे से लर्निंग प्लेटफॉर्म virtual vidyalaya. मैं वरुण सिंह आप सभी लोगों का बहुत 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 स्वागत करता हूं इस बहुत ही अमेजिंग से 33rd day of our very amazing 75 hard physics challenge। 33वां दिन है आज, जी हाँ, और हम लोग धीरे धीरे करके हाफ ऑफ our challenge में जा ही रहे हैं। आपको लगता है कि ठीक है, क्या चैलेंज है, क्या इतना क्या एक्साइटिंग, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंजिंग है ये part, because offline classes, online classes, offline classes management, online classes management, backend पे बहुत काम चलता रहता है। एंड फिर वो दिमाग में भी ये चलता रहता है कि यार आपको best of the best content देना है, तो कहीं ना कहीं मतलब एक बहुत ज्यादा हेक्टिक डे होता है। बढ़िया, everything is a challenge and it is, मतलब चैलेंज जब एक्सेप्ट किया तो फिर डरना क्या, वो वाली बात आ जाती है, नहीं? और फिर शुरू करते हैं आप बिना किसी देरी के। हम लोग यहाँ पे हमारा topic circular motion, circular motion बहुत ध्यान से समझना, एक एक चीज को बहुत डिटेल में समझेंगे, भले ही एक दो दिन और लग जाए कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन इसको बहुत डिटेल में समझेंगे, इन डेप्थ समझेंगे, ठीक, कारस्तानी नहीं करेंगे, ठीक है ना। मोस्टली हमने क्या पढ़ा अभी तक कि ऐसा मोशन, कल वाले वीडियो में हमने क्या देखा था कि ऐसा मोशन जिसमें कभी भी एक फिक्स पॉइंट के अबाउट में मोशन हो रहा हो, एक फिक्स पॉइंट मतलब डिस्टेंस दो चीजों की बदले ना, एक फिक्स पॉइंट और ऑब्जेक्ट, उनकी दूरी कभी नहीं बदल रही, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं हम, सर्कुलर मोशन। अब सर्कुलर मोशन की जब अपन बात करेंगे तो यहां पे इसमें the motion of the object takes place along a curve। किसके अलोंग होता है? एक कर्व के अलोंग होता है। आई बात समझ में? किसके अलोंग होता है? हमेशा एक कर्व के अलोंग होता है। It takes place along a curve। एक कर्व के अलोंग हमेशा मोशन होगा, इसी को सर्कुलर मोशन बोलेंगे। What we call as circular motion, एक कर्व के अलोंग हो रहा है, ठीक है। मतलब जैसे अभी देखो, आप कोई एम्पी थिएटर गए, मतलब सिनेमा हॉल वगैरह गए आप, ठीक है, और यहां पे अगर आप बैठ जाते हो आगे वाली सीट पे, यहां बैठे हो, और एक आप यहां पे बैठे हो, ठीक है, पीछे जाके, तो देखो यार आपकी मुंडी लगातार हिलती रहेगी ऐसे। क्यों? क्योंकि हीरो ने उधर मारा, विलन इधर आके गिरा, और आपका जो फील्ड ऑफ व्यू है वो तो बहुत कम है, यहीं तक है, है ना। तो उसको बढ़ाने के लिए आपकी मुंडी को आपको घुमाना पड़ेगा। जबकि यहां पे ये देखो फील्ड ऑफ व्यू कितना आसानी से आप देख पा रहे हो। तो इसीलिए यहां की टिकट सस्ती होती है, यहां की महंगी होती है, because of the angular displacement of your मुंडी। आपकी मुंडी ऐसे एक एंगल में घूम रही है, एक एंगल में घूम रही है ना, that is angular displacement. Yes और नो? और देखो, और देखो, कोई दिक्कत नहीं। आप एक गार्डन में गए और आप यहाँ पे उसकी बेंच पे बैठे हो, ऐसी होती है ना गार्डन की बेंचेस इस टाइप में, नहीं ऐसी होती है गार्डन में बेंचेस जो होती हैं, ठीक है। आप यहां बैठे हो, ऐसे आलती पालती मार के मस्त बैठे हो। अब यहां से कोई महिला जा रही है तो आपका ध्यान उनकी ओर चला ही जाता है। तो जब आपने इनको देखा तो आप यहां से जब ये यहां तक पहुंची तो फिर आप देखते रहे, मतलब अब यार सर ये क्या बात कर रहे हो, कैसे एग्जांपल दे रहे हो? अरे मतलब यार आप गार्डन में लेके गए थे अपने छोटे कजिन को, बहन को खिलाने के लिए, तो उन्हीं को आप देख रहे हैं, ठीक। अब एग्जाम्पल ठीक है, हाँ ये भाई बच्चों पे ध्यान देना पड़ता है ना, तो बच्चों पे ध्यान देना पड़ता है, तो आप ये देख रहे हो भाई ये कहीं इधर उधर ना भाग जाए, है ना, इधर उधर भाग जाए, चोट लगा लें, तो आप इनको कंटिन्यूअसली देख रहे हो, तो आपको अपनी मुंडी घुमानी पड़ रही है ये एक एंगल के अलावा, सही है? हाँ या ना? क्लियर है? देखने के लिए आपको मुंडी घुमानी पड़ रही है, बिना मुंडी घुमाए कैसे देख रहे हो? सामने देख रहे हो, इधर आप मतलब वो खेल रही है छोटी बहन, कैसे देखें कैसे देखें, मुंडी घुमानी पड़ेगी तभी देख पाओगे। हाँ या ना? Is it clear? Yes और नो? सो सर्कुलर मोशन के जो कंपोनेंट्स हैं, उसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो कितने होते हैं? तो सर्कुलर मोशन जब भी होगा तो उसके देखो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, और वो कैरेक्टरिस्टिक्स में सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक है angular displacement. क्या है बच्चों? Angular displacement denoted by theta. दूसरा है angular velocity angular velocity denoted by omega, and number third is angular acceleration, क्योंकि सब कुछ एंगल के अलोंग ही होगा, that is alpha. एक एक को हम लोग पढ़ेंगे, राइट, एक एक को हम लोग समझेंगे, फील करेंगे, मजा भी आएगा। यहां तक कॉपी कर लो, copy down till now please, फिर आगे बढ़ते हैं, कॉपी करेंगे। चले आगे। तो आओ देखो angular displacement की बात कर लेते हैं सबसे पहले ना। Let us talk about angular displacement. तो कैसे समझोगे इसे? angular displacement का मतलब है कितनी मुंडी घूमी। ऐसा ये क्या बात है, देखो तो सही, कितनी मुंडी घूमी है। अब सर ये क्या मतलब है? सुनो, आप यहां पे बैठ जाओ, यहां जाके आप बैठ गए, ठीक है भाई, ऐसे आलती पालती मार के बैठ गए। एक व्यक्ति यहां से यहां जा रहा है, ठीक है, तो जब ये यहां से यहां गया तो इसी को आप देख रहे हो, तो इसको जब आप देख रहे हो तो इसको देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मुंडी घुमानी पड़ेगी भाई। तो देखो यहां से लेके यहां तक आपने मुंडी घुमाई, इसी को हम क्या बोलेंगे, angular displacement. सही बात है, क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है वो ऐसे जा रहा है, एक कर्व पाथ में जा रहा है। तो जब वो कर्व पाथ में जा रहा है, कर्व एक सेंटर के अबाउट में होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर जिसे कहते हैं, तो उसके अबाउट में कितना एंगल टर्न हुआ, that is known as angular displacement. मतलब कि ड्यूरिंग During motion along a curve or curvilinear motion or circular motion, circular motion के दौरान, जब भी सर्कुलर मोशन होगा तो सर्कुलर मोशन के दौरान during motion along a curve और कर्वीलीनियर मोशन और circular motion, the object turns an angle about the center of curvature. Center of curvature के अराउंड ये एंगल टर्न करता है and this, my dear, this is known as, इसी को क्या कहा जाएगा? The angle of curvature. अरे यार sorry, the angular displacement, angular displacement. अब देखो ये तो फिक्स पॉइंट है ना, ये तो फिक्स पॉइंट है ना, जहां पे वो बैठा है, आप बैठे हो जहां पे, ये तो फिक्स पॉइंट है। अब इस फिक्स पॉइंट के अबाउट में मोशन हो रहा है, angular motion, angular displacement. Is it clear? इसी को हमने क्या नाम दिया जी? Angular displacement. यहां तक कोई डाउट? यहां तक कोई डाउट नहीं ना? बढ़िया। एक क्वेश्चन देखो। अच्छा उससे पहले इसकी यूनिट समझ लो। यूनिट हमेशा इसकी चलती है रेडियन में, ठीक, रेडियन are से डिनोट होता है। अब देखो कन्वर्जन ऑफ यूनिट देख लेते हैं, कन्वर्जन देख लो। जैसे अगर मैं बात करूं तो 2 पाई रेडियन का मतलब 360 डिग्री, या पाई रेडियन का मतलब क्या होता है? 180 डिग्री। पाई रेडियन का मतलब 180 डिग्री। तो एक रेडियन में कितना डिग्री हो जाएगा? 180 अपॉन में पाई, लगभग लगभग almost not exactly 57 degree आ जाएगा। इसको 3.14 रखोगे ऑलमोस्ट 57 डिग्री आ जाएगा। तो अगर आपको रेडियन से डिग्री में बदलना है, ये रहा 1 रेडियन is equal to इतना डिग्री मल्टीप्लाई करना, ठीक है। अगर वहीं आप देखो 1 डिग्री की बात करोगे तो ये कितना हो जाएगा? पाई बाय 180 रेडियन।
इसको भी तो इधर भेज सकते हो। ये ऑलमोस्ट हो जाता है 0.017 रेडियन। तो एक डिग्री में कितना रेडियन है? 0.017। और एक रेडियन में कितना डिग्री है? लगभग लगभग 57 degree. Is it clear? Understood? Copy करो, कॉपी डाउन प्लीज। चले आगे देखिए। अब जैसे अगर मैं 30 डिग्री की बात करूं तो पाई बाय 6 हो गया, 45 डिग्री की बात करूं तो पाई बाय 4 हो गया, 90 डिग्री की बात करूं तो पाई बाय 2 हो गया, 180 डिग्री तो पता ही है आपको, 135 डिग्री को देखूं तो 3 पाई बाय 4 हो जाएगा, नहीं 360 डिग्री की बात करूं 360 डिग्री तो ये हो जाएगा कितना आपका 2 पाई। और वहीं अगर मैं 120 डिग्री की बात करूं तो ये हो जाता है 2 पाई बाय 3। तो इसको ना थोड़ा ध्यान से याद कर लेना, ये काम में आएंगे, राइट। यूजुअली हम लोग रेडियन में ही डिस्क्राइब करते हैं, किसमें डिस्क्राइब करते हैं? रेडियंस में ही डिस्क्राइब करते हैं। अच्छा चलो आगे चलो, एक प्रॉब्लम देखो। जैसे यहां से ये ओ पॉइंट है, यहां पे एक ऑब्जेक्ट है और इनकी दूरी है 20 मीटर। अब ये क्या करता है, ये ऑब्जेक्ट आगे मूव करना चालू कर देता है इस पाथ के अलावा, ठीक। कितने से?
ये मूव करना चालू कर देता है 10 मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। तो अब आपसे पूछा गया है find out the angular displacement at the end of 1 second and 2 second respectively. तो 1 सेकेंड और 2 सेकेंड के बाद में angular displacement कितना हुआ है अबाउट O। तो O point के अबाउट में angular displacement कितना हुआ है ये पता करना है, ठीक है। 1 सेकेंड और 2 सेकेंड के बाद ट्राई करो इसे, फिर मैं कराता हूं, try it out then we'll do. करें इसे, चले आगे, आगे बढ़े। अब देखो ये कैसे होगा, ध्यान दो बेटे। 1 सेकंड के बाद में इसने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा, 10 मीटर। यहां से यहां तक की दूरी कितनी है, 10 मीटर, ठीक है। तो ये आ गया थीटा 1। तो यहां पे मैं बोल सकता हूं tan theta 1 ये कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, सही। तो थीटा 1 कितना आ गया, tan inverse of 1/2। बहुत अच्छे। वहीं अगर मैं tan theta 2 की बात करूं, अब tan theta 2 कितना हो जाएगा, मतलब 2 सेकंड के बाद, ये 1 सेकंड के बाद है, ये at the end of 1 second है, और वहीं एट the end of अगर मैं 2 सेकंड की बात करूं तो 2 सेकंड के बाद में ये एंगल कितना हो गया, थीटा 2, और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी 20 मीटर। एक सेकंड में 10 मीटर चला तो 2 सेकंड में कितना चला होगा, 20 मीटर। तो tan theta 2 कितना हो गया, 20/20, तो थीटा 2 कितना आ गया, tan inverse of 1, और tan inverse 1 कितना होता है, 45 डिग्री, यानी कि पाई बाय 4 रेडियन। तो इसका angular displacement कितना है वो पॉइंट के अबाउट में, pi by 4 radians. Logic clear है, हाँ या ना? कॉपी करें इसे, कॉपी डाउन। चलिए आगे बढ़े। ठीक, अब यहां पे बात आती है angular velocity की। angular displacement समझ में आया, कितनी मुंडी घूमी, मतलब कितना वो एंगल वाइज मूव कर रहा है। फिक्स पॉइंट के अबाउट में ही देखा था। Angular velocity described by omega, ठीक है। अब ये क्या बताता है, देखो कितनी तेजी से मुंडी घूमी, कितनी तेजी से मुंडी घूमी, कितनी जल्दी मुंडी घूमी, कितनी तेजी से मुंडी घूमी, तो ये क्या है? Angular velocity. अब मेरे बच्चे, जैसे सबसे पहले एक चीज देखो, अगर कोई व्यक्ति है, वो यहां पे खड़ा है मान लो, अब उसके सामने, जस्ट उसके सामने सामने ये टहल रहा है गार्डन में, और एक और कोई व्यक्ति यहां पे टहलता हुआ पाया गया, ये व्यक्ति भी यहां पे टहल रहा है, तो इसके सामने सामने, तो जब सामने सामने है, इसकी वेलोसिटी जब v है, तो आप मुझे बताओ नो angular displacement. जब angular displacement ही नहीं है तो angular velocity किस बात की? Hence no angular velocity, angular displacement, angular velocity. यहां से हमें क्या सीखने को मिला कि if motion is in straight line तो थीटा भी जीरो और ओमेगा भी जीरो, बात खत्म। अब इसका दूसरा केस देखो, यहां पे आप टहल रहे हो, अब ये जो सामने वाला व्यक्ति था मेरे बच्चे, ये अब मूव करना शुरू कर देता है इस तरफ, समझे, इस तरफ मूव करना शुरू कर देता है, यानी कि इनकी जो लाइन ज्वाइनिंग थी ये वाली, ये जो लाइन ज्वाइनिंग है इससे कुछ एंगल पे मूव कर रहा है, मतलब अब ये ऐसे मूव कर रहा है। आप इसको अपनी जगह पे रख के देखो, आप ऐसे जा रहे हो, ये अब इधर जाने लग गया, तो आपको अब मुंडी घूमी, मुंडी घूमी। अगर मुंडी घूमी तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा? angular displacement लेना। समझ गए? Angular displacement. तो अब अगर ये है ऐसा तो इसके दो कंपोनेंट है बाबा, एक तो इस तरफ और दूसरा इस तरफ, है ना। अगर मान लो ये v velocity से जा रहा था तो ये वाला कितना हो गया बंधु, v cos theta, ये वाला कितना हो गया v sin theta, सही है। तो अभी अभी हमने देखा कि अगर सीधे सीधे जा रहा है तो कोई चेंज नहीं आएगा एंगल में, यानी कि v cos theta is not responsible for any circular motion। क्यों? कारण क्या है? दिमाग पे जोर डालो, घुटने में दर्द नहीं होगा, चिंता मत करो, जोक था। So v cos theta responsible नहीं है। Why? Because it is along the, it is in straight line with observer. भैया ऑब्जर्वर के साथ ये स्ट्रेट लाइन में, हाँ फील आया, फील आया। ऑब्जर्वर के साथ ये क्या है, स्ट्रेट लाइन में है। बंधु सही बात है, फील आ गया सर, एकदम मस्त वाला, कोई टेंशन नहीं, कोई टेंशन नहीं, ठीक। तो कौन रिस्पॉन्सिबल है? V sin theta और perpendicular component of velocity is responsible for the angular, for the circular motion. समझ में आई बात? परपेंडिकुलर कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल है भैया, बाबू भैया, परपेंडिकुलर कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल है। अब मुंडी घूमेगी, मुंडी कितनी तेजी से घूमी, कितनी घूमी, अब निकालेंगे। फीलिंग आ गई? यस, कॉपी कर लो, copy down please, copy down, फिर आगे चलते हैं, कॉपी करो।
चलिए, तो बेसिकली ओमेगा क्या है? Theta upon time. Omega को कैसे बोलेंगे? Delta theta upon delta time, या फिर d theta upon dt, यानी कि rate of change of angular displacement, कितनी तेजी से मुंडी घूमी। सही, इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? बहुत आसान, रेडियंस पर सेकंड। कई बार आरपीएम में भी देता है, वो बाद में देखेंगे जब आरपीएम के क्वेश्चंस आए। अब देखो, जैसे इन the previous question, पिछले ही क्वेश्चन की बात कर लो, कहानी क्या थी? Find out angular velocity also है, मतलब क्या सर? अरे angular velocity भी निकालनी है, कैसे? देखो ये था ना कहानी। देखो अब यहाँ पे angular velocity भी निकालनी है। अरे सर angular velocity कैसे निकाला? बहुत आसान है बे, देखते जाओ, फील करते जाओ। अब देखो, जब omega equals to what, when time was 1, omega is what? तो देखो ओमेगा क्या होता है? D theta over dt। तो थीटा कितना था?
tan inverse 1/2 है ना। और दूसरा, अब इसको तो क्या ही डिफरेंशिएट करें, ठीक है चलने दो। अभी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस आपने पढ़े नहीं है, डिफरेंशिएशन उनका आपने पढ़ा नहीं, तो अभी तक इतना छोड़ दो। सेकंड वाला हो जाएगा, देखो कितना आ जाएगा, ओमेगा is equal to वही डेल्टा थीटा अपॉन में डेल्टा टी है ना, मतलब d theta by d t के बजाय delta theta upon delta t change से कर लो यार, 0 से 1 सेकेंड और फिर 0 से 2 सेकेंड, नहीं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखो ना, मतलब delta theta upon delta t, इससे आसानी से हो जाएगा। तो वही tan inverse 1/2 upon में टाइम कितना है 1 - 0 1, इतना रेडियन पर सेकेंड है, है ना। इसमें क्या हो जाएगा, कितना था पाई बाय 4 आया था, कितनी देर में 2 सेकेंड में, तो pi by 8 radian per second. देख लो ना angular displacement कितना था, पाई बाय 4, 0 से पाई बाय 4 कितनी देर में 2 सेकेंड में, तो पाई बाय 8 आ गया। लॉजिक क्लियर है, कॉपी कर लो, कॉपी डाउन। ठीक है भाई, this is pretty much it. मिलते हैं अगले सेशन में, इसमें हम लोग angular velocity के और डोमेन को एक्सप्लेन करेंगे, बड़ा करेंगे, और उसके अलावा हम लोग थोड़ा एंगुलर एक्सेलरेशन पे भी जाएंगे, होपफुली कल फिनिश करेंगे। ठीक है, thank you so very much, bye bye, take care, जय हिंद, love you all, please take care.